हमने कुछ जनजातियों के बारे में स्टार्ट किया था। इससे पहले हमारी जो क्लास रही उसके अंतर्गत हमने इक्वेटोरियल रीजन या इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट के अंतर्गत रहने वाली कुछ ट्राइब्स के बारे में डिस्कस किया। इसी वे में आगे बढ़ते हैं। आज पढ़ेंगे हम किर्गिज। किर्गिज एक ऐसी जनजाति है जो रहती है शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान में, यानी इसे हम कहते हैं टेम्परेट ग्रासलैंड्स जो है वहाँ पर ये निवास करते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि किसी भी ट्राइब के बारे में अगर बिना कुछ पढ़े अगर कुछ लिखना है या समझना है तो आपको उसके क्षेत्र के बारे में, उस एरिया के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो उसके बिहाफ पे आप बहुत कुछ चीजें लिख सकते हैं। हमने कहा ग्रासलैंड है, तो ग्रासलैंड जो रहेगा तो बेसिकली वहाँ पर जो वर्क रहेगा वो रहेगा लाइवस्टॉक का, या वो वहाँ पर हर्डिंग का वर्क करेंगे, यानी पशुपालन का कार्य वहाँ पर देखा जाएगा। पशुपालन का कार्य है। फिर हम इसके एरिया को डिसाइड करते हैं। हालाँकि आगे वाल, आने वाली जो स्लाइड्स है उसके अंदर हम देखेंगे कि इनका जो एरिया है वह किस प्रकार का है। तो पूरा का पूरा जो एरिया है वो प्लेट्यू है या माउंटेन रीजन है। तो ऐसे क्षेत्रों में वहाँ पर हम कह सकते हैं कि वहाँ पर एग्रीकल्चर नहीं किया जा सकता, लेकिन अब धीरे-धीरे कुछ चेंजेस आए हैं और अब किया जा रहा है, लेकिन उस एरिया के अंतर्गत मुख्य जो कार्य है पशुपालन है। और जो पशुओं को पालता है वह ट्रांसह्यूमन की लाइफ जीता है। अब ट्रांसह्यूमन्स को हिंदी में कहा जाता है ऋतु प्रवास। क्या होता है, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि टेम्परेट ग्रासलैंड्स पूरे वर्ल्ड में कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। इन ग्रासलैंड्स की बात करें तो इक्वेटोरियल रीजन को हमने पढ़ा, तो इक्वेटोरियल को थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक ट्राइब को डिस्कस किया था यहाँ पर अमेज़न के जंगल में, और वो जो ट्राइब थी वो थी बोरोर। यहाँ पर एक ट्राइब को हमने डिस, डिस्कस किया, वो पिग्मी। यहाँ पर हमने दो, एक सेमांग और दूसरी है सकाई, ये कुछ ट्राइब्स को हमने डिस्कस किया। अभी हम पहुँचे हैं टेम्परेट ग्रासलैंड। अब टेम्परेट ग्रासलैंड्स क्या होते हैं? तो temperate grassland located in central North America क्या कहलाता है? प्रेरीज कहलाते हैं। Have tall grasses, छोटी घास मिलती है। यूरोप एंड एशिया, यूरोप और एशिया के अंतर्गत आपको मिलेगी स्टेपीज, यहाँ पर स्टेपी है, ठीक है। और एक है साउथ अमेरिका में पंपाज। पंपाज जो है ये है आपके अर्जेंटीना में। यहाँ पर प्रेरीज की बात करते हैं तो यूएसए के अंतर्गत, और स्टेपीज के बारे में यहाँ पर लिख रखा है। इसके अलावा भी कुछ ग्रासलैंड है, जैसे कि शीतोष्ण कटिबंधीय जो ग्रासलैंड है तो प्रेरीज नॉर्थ अमेरिका में, pampas Argentina, veld South Africa, downs in Australia, steppe in Eurasia, pustas in Hungary and Canterbury New Zealand. ये कुछ लोकल नेम्स है जहाँ पर उनके लिए वर्ड किया जाता है। शीतोष्ण कटिबंधीय की जब भी हम बात करते हैं तो ये जो एरिया रहेगा ये आपके ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, यानी आपके मकर रेखा और कर्क रेखा से ऊपर वाले क्षेत्रों के अंतर्गत मिलेंगे। यानी जहाँ से कर्क रेखा और मकर रेखा की अगर बात करें तो यहाँ से आप देखेंगे आपकी मकर रेखा पास आउट होती है, यहाँ से आपकी कर्क रेखा, तो कर्क रेखा के ऊपर या मकर रेखा के ऊपर, तो इस क्षेत्र के अंतर्गत रहती है, तो उन्हें हम कहते हैं टेम्परेट ग्रासलैंड। और जो ट्रॉपिकल ग्रासलैंड जो होते हैं वह ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तथा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच पाए जाते हैं, यानी इक्वेटर के दोनों तरफ ये जो रीजन है, इस रीजन के अंतर्गत जितने भी जो ग्रासलैंड्स पाए जाते हैं उन ग्रासलैंड्स को हम ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स कहते हैं। जैसे कि लानोज जो अमेज़न बेसिन के अंतर्गत वेनेजुएला में है, कंपोज ब्राजील में है, सवाना साउथ अफ्रीका और सवाना के कुछ भाग दक्षिणी यूएसए सॉरी दक्षिणी अमेरिका के अंतर्गत है, पार्कलैंड अफ्रीका में, कटिंगा जो है वो ब्राजील के अंतर्गत है। तो ये टेम्परेट ग्रासलैंड के अंतर्गत जाने जाता है। तो ग्रासलैंड टू टाइप्स के होते हैं। हम जो ग्रासलैंड्स की बात करते हैं वो जो है वो यहाँ पर यहाँ पर पाया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर स्टेपी ग्रासलैंड्स मिलते हैं। अब हमने कहा कि ये बेल्ट जो हमने कहा कि बेल्ट कौन से, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इसके बीच का जो भाग है वह तो कहलाता है उष्णकटिबंध या ट्रॉपिक्स। ये जो क्षेत्र है ये कहलाता है शीतोष्ण कटिबंध, शीतोष्ण कटिबंध या इसे कहा जाता है टेम्परेट बेल्ट। दोनों हेमिस्फीयर के अंतर्गत में आपको देख, देखने को मिलेगा, ये कहलाता है ट्रॉपिक्स। तो इस रीजन के अंतर्गत जो ग्रासलैंड मिलेंगे उनको हम ट्रॉपिकल ग्रासलैंड कहेंगे और जो टेम्परेट रीजन में मिलते हैं उनको टेम्परेट ग्रासलैंड्स कहेंगे। आगे हम बढ़ते हैं और हम जिस ट्राइब्स के बारे में बात करते हैं वो है किर्गिस्तान। अब किर्गिस्तान में रहने वाली किर्गिज, या यूँ कहा जा सकता है कि जो किर्गिज जनजाति है उसका जो क्षेत्र है वो क्या कहलाता है, किर्गिस्तान कहलाता है। किर्गिस्तान कहाँ पर है तो आप यहाँ पर देखेंगे तो भारत के संदर्भ में देखेंगे, भारत के ठीक ऊपर यहाँ पर पामीर not, Pamir not के ऊपर की तरफ तक का जो हिस्सा है वो कहलाता है। यानी इस मैप के अंदर अगर हम देखें तो भारत का ये जो हिस्सा है, इस भारत के ठीक ऊपर यहाँ पर देखेंगे तजाकिस्तान, तजाकिस्तान के ऊपर ये किर्गिस्तान, इसके ऊपर कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान। हम जिस एरिया की बात करते हैं वो है किर्गिस्तान। तो किर्गिस्तान जो है यहाँ पर आया हुआ है, यहाँ पर जो ट्राइब रहती है वो कहलाती है किर्गिज, भारत के ठीक ऊपर। यहाँ पर आपको कुछ हो याद हो तो पामीर नॉट है, पामीर नॉट से यहाँ पर एक पर्वत निकलता है जिसको कहा जाता है हिंदकुश, इधर निकलता है हिमालय, चाइना की तरफ त्यानसान वगैरह पर्वत निकलता है। इसके ठीक ऊपर की तरफ ये आपके किर्गिस्तान है। अब इसके एरिया की बात करें तो ये जो एरिया होता है उसको हम सेंट्रल एशिया के नाम से जानते हैं। सेंट्रल एशिया को आगे हम पढ़ेंगे, इसको क्रेडल लैंड भी कहा करते हैं कि जितनी भी जितनी भी जो सिविलाइजेशन हुई है या जितनी भी जो रेसेज है उनमें सबसे पहले जो डेवलपमेंट जो स्टार्ट हुआ वो यहीं से माना जाता है, इसलिए इसको क्रेडल लैंड भी जाना जाता है। देश का नाम बात करें तो किर्गिस्तान के अंतर्गत ये निवास करती है। ये क्या होते हैं, ये चलवासी, चलवासी का अर्थ होता है नोमेडिक, नोमेडिक।
हर्डिंग का वर्क करते हैं या फिर इसे लाइफ स्टॉक भी कर सकते हैं, यानी ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपने पशुओं को लेकर चलते हैं। जैसा कि आप चित्र देख रहे हैं, तब ट्रांस ह्यूमन्स होते हैं या फिर नोमेडिक लाइफ जीते हैं, तो इसका अर्थ ये हुआ कि इनके जो मकान होंगे वह आपको फिक्स्ड नहीं मिलेंगे, टेम्परली मिलेंगे, एक स्थान पर है तो दूसरे स्थान पर उसको शिफ्ट किया जा सके। अब वर्तमान के समय में देखें तो सामूहिक कृषि कार्य किए जा सके हैं। ये एक लोकल नेम है कोलखोज। ये जो नाम सोवियत रूस जो है वहां की जो सरकार है वह इनको संरक्षण दे रही है, कृषि के लिए जगह दे रही है और कहा उनको हेल्प कर रही है कि आप इस प्रकार की एग्रीकल्चर वर्क में इन्वॉल्व रहे। तो ये कुछ विशेषता इनकी हमने देखी। आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा क्या काम करते हैं, तो यहाँ पर भी जहां पर भी मिनरल्स पाए जाते हैं तो जो माइनिंग वर्क है उसमें भी अपना रोल निभाती है। जनसंख्या की लगभग बात करें, लगभग 65 लैक्स जो है इनकी वर्तमान में जनसंख्या है और कुछ दिखने में इस प्रकार के नजर आते हैं। जितने भी हम ट्राइब्स पढ़ रहे हैं इन सभी ट्राइब्स में आपने देखा होगा कि हमें कुछ विशेष नहीं पढ़ना, हमें यही पढ़ना है कि ये जो ट्राइब्स है उनकी लाइफ किस प्रकार से चलती है और किस प्रकार से जिस क्लाइमेट के अंतर्गत या जिस रीजन के अंदर वो रह रहे हैं वहां की जो ज्योग्राफिकल जो इन्वायरमेंट है उससे उनका एडप्शन किस प्रकार से, यानी उनका जो भौगोलिक वातावरण है उन भौगोलिक वातावरण के साथ वह अपना किस प्रकार से समायोजन स्थापित करते हैं, यही देखना मानव भूगोल का कंटेंट रहता है। किर्गिस्तान की बात करें तो किर्गिस्तान कहाँ है, तो पूरा का पूरा जो क्षेत्र है इन अनइक्वल है, विषम भूभाग है, यानी काफी कटा-फुटा भाग है। एशिया महाद्वीप का इंटरनल पोर्शन कहलाता है। महासागरों से अति दूर, महासागरों से अति दूर का अर्थ होता है कि यहाँ पर जो बारिश होगी वह कम होगी। उत्तर में कजाकिस्तान का मैदान। अब इसको अगर लोकेट करते हैं, जैसे कि हमने किर्गिस्तान कहा, तो किर्गिस्तान के उत्तर में यहाँ पर क्या है, यहाँ है कजाकिस्तान मैदान, प्लेन्स है।
ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र होता है लगभग ढाई किलोमीटर से साढ़े तीन किलोमीटर यहाँ पर प्लेट्यूज पाए जाता है। दक्षिण में त्यानशान, त्यानशान देखिएगा सेंट्रल त्यानशान, ये यहाँ पर त्यानशान। अब त्यानशान जो है, और यहाँ पर मैं बना देता हूँ ये, ये आपके यहाँ पर विश्व की छत जिसे पामीर नोट कहा जाता है। पामीर नोट से आपके त्यानशान इस तरफ आप देखेंगे तो ये अल्ताई, इस तरफ लिखा हुआ है फरगना, फरगना के नीचे की तरफ यहाँ पर जब आप पाकिस्तान की तरफ जाओगे तो यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पर हिंदकुश, हिंदकुश और यहाँ पर है हिमालय। तो ये कुछ सिस्टम पामीर नोट के साथ पाया जाता है। तो इसके बीच में यहाँ पर किर्गिस्तान है। उत्तरी पूर्वी भाग में एक यहाँ पर लेक मिलता है जिसका नाम इशिककुल है। सर दरिया, सर दरिया और एक दर यहाँ पर नदी है आमू दरिया। ये दोनों नदियां हैं। एक सी है जिसका नाम है अरल सागर, अरल सी या अरल सागर लिख देता हूँ, वहां से गिरती है। पश्चिम में यहाँ पर फरगना देखिएगा, यहाँ पर हमने लिखा, अब किर्गिस्तान है तो उसके पश्चिम में यहाँ पर हो गई फरगना। दक्षिण के अंतर्गत हमने कहा कि त्यानशान है। उत्तर पूर्व में साइबेरिया का मैदान, उत्तर पूर्व इसे कुल देखिएगा, ये झीलों हमने बनाई इसे कुल, और उत्तर पूर्व में उत्तर और पूर्व यानी यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, साइबेरिया का जो प्लेन है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये जो रीजन है इसी कुल, किर्गिस्तान का मैदान, फरगना, सेंट्रल एशिया, उसके बीच में आया हुआ है किर्गिस्तान, और इसी किर्गिस्तान के अंतर्गत ये खिरगिज जनजाति रहती है। तो माउंटेन्स रीजन में रहती है और किस प्रकार से चलती है तो उसके परिचय के बारे में बताया गया है। ये तुर्की भाषी की जात का नाम है, ये विकिपीडिया से लिया गया है। विकिपीडिया पे जिस जिस प्रकार से जितनी जानकारी मिली तो ये सेंट्रल एशिया में रहने वाली एक तुर्किश जो लैंग्वेज है उसको बोलने वाली एक ट्राइब है, एक जाति है जो मुख्य रूप से किर्गिस्तान के अंतर्गत रहते हैं। लेकिन इसका अर्थ नहीं है कि केवल किर्गिस्तान में रहते हैं, उसके जो पड़ोसी देश जो है जैसे कि उज्बेकिस्तान, चाइना, तजाकिस्तान, अफगानिस्तान, रूस, यहाँ पर भी ये लोग हमें देखने को मिलते हैं।
नाम की उत्पत्ति के बारे में कुछ कहानियाँ हैं। कहानियाँ इस प्रकार से है कि तुर्की भाषाओं के अंतर्गत किर्गिज की अगर बात करें कि वर्ड कहाँ से ओरिजिनेट होता है, इसका नंबर होता है फोर्टी, चालीस। अब इस चालीस का क्या अर्थ होता है? कहा जाता है कि किर्गिज जो थे उनके चालीस कबीले थे, उससे इसका नाम चालीस पड़ा। कुछ और भी कहा जाता है कि इनके जो पूर्वज थे तुआ और साइबेरिया की येनिसेई नदी के किनारे रहते थे। पास में मंगोलिया, मंचूरिया में रहने वाले खितानी लोगों ने इन पर हमले किए, लेकिन किर्गिजियों के 40 कबीले वहीं पर डटे रहे और समय के साथ वह फैले और मध्य एशिया के अन्य क्षेत्रों में पहुँचे। ये मध्य एशिया वाला जो कॉन्सेप्ट है आगे और काम आएगा। इसे हमने कहा कि इसको हम क्रेडल लैंड भी कहते हैं, क्रेडल लैंड भी कहते हैं। यहीं से जितनी भी हमारी जो रेस है या प्रजातियाँ हैं वह यहीं से ओरिजिनेट होती है। और ये सिस्टम पूरा का पूरा ग्रिफिथ टेलर का एक कॉन्सेप्ट आएगा, उसमें मैं समझाऊँगा आपको। कहा जाता है ये कुछ उनके नाम से रिलेटेड कुछ कहानियाँ हैं। प्राचीन येनिसेई, किर्गिज और मध्य एशिया में रहने वाले शक, हुण और अन्य जातियों का ये मिश्रण माना जाता है। धर्म की बात करें तो सुन्नी, शिया और सुन्नी दो धर्म होते हैं इनके, एक है शिया और सुन्नी। तो सुन्नी इस्लाम धर्म के ये अनुयायी होते हैं। इस्लाम का विकास कैसे हुआ तो कहा जाता है कि जो रेशम मार्ग था, उस रेशम मार्ग से जितने भी जो अरब व्यापारी यहाँ से निकलते थे उन्हीं के द्वारा इस्लाम धर्म का जो प्रचार है यहाँ पर हुआ। तो उन्हीं की जो धार्मिक अवधारणा है, यानी उनके जो रिचुअल्स है, उनके अनुसंधान अनुष्ठान है या जो रीति रिवाज है वो ये मानते हैं। फिर बात करते हैं इस क्षेत्र की बात। पूरा का पूरा क्षेत्र जो है वह पर्वतों से घिरा हुआ है, महासागरों से दूर है, अतः नम हवाओं की कमी है, यानी इसका अर्थ सीधा निकलता है कि यहाँ पर वर्षा की कमी, वर्षा की कमी है तो इससे कई चीजें जुड़ते हैं कि यहाँ पर आपको वेजिटेशन नहीं मिलेगा, वेजिटेशन नहीं मिलेगा, यहाँ पर आपको एनिमल्स नहीं मिलेंगे, यहाँ पर आपको एग्रीकल्चर की सुविधाएँ नहीं मिलेगी। तो ये कुछ सुविधाएँ आपको यहाँ पर नहीं मिलेगी। तो शुष्क महाद्वीपीय जलवायु यहाँ पर मिलती है। त्यानसान पर्वत है, वहाँ पर ठंडी जलवायु मिलती है। ये ठंडी जलवायु मिलती है, उसके पीछे कारण क्या होता है? हाइट। हाइट जब काफी अधिक होती है तो जैसे जैसे हम ऊंचाई की ओर जाते हैं तो लगभग एक किलोमीटर की हाइट पर 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर क्या होता है, डाउन होता है। तो ये रेट होने के कारण यहाँ पर त्यानसान जो पर्वत है वहाँ पर ठंडी जलवायु पाई जाती है। सर्दियों में इन भागों में पशुचारण का कार्य नहीं किया, यानी सर्दियों के समय इन पहाड़ों पर पशुचारण नहीं हो। क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि यहाँ पर स्नोफॉल हो जाता है और स्नोफॉल हो जाता है तो घास वगैरह वहाँ पर उग नहीं पाती है, इसलिए गर्मी के दिनों में ये क्या करते हैं, निचले भागों में आ जाते हैं जहाँ पर आ, आ, तेज गर्मी पड़ती है। तो इस प्रकार से दोनों ही क्षेत्रों के अंतर्गत ये ऋतु प्रवास करते हैं। ऋतु प्रवास का अर्थ होता है ट्रांस ह्यूमन, यानी जैसे ही बर्फ जमती है नीचे आ जाते हैं पहाड़ों से, और जैसे ही निचले भागों में गर्मी पड़ने लगती है तो वो पहाड़ी क्षेत्रों में चले जाते हैं। इस प्रकार से ये स्थान बदलते रहते हैं। यहाँ पर वनस्पति भी ऊंचाई के साथ बदलती है, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि जैसे जैसे हम हाइट की तरफ जाएँगे वेजिटेशन जो है उसकी टाइप्स आपको अलग-अलग देखने को मिलेगी। तो यहाँ के जो निचले वाले भाग हैं वहाँ पर स्टेपी ग्रासलैंड पाया जाता है और उसकी विशेषता क्या होती है कि पेड़ों की संख्या, संख्या कम होती है और घास जो होती है वह अधिक होती है, और वहाँ पर टॉल यानी लंबी घास के मैदान देखने को मिलते हैं। इसके अलावा ऊंचाई पर जाते हैं तो वहाँ पर आपको कॉर्न शेप वेजिटेशन मिलता है। कॉर्न शेप का अर्थ होता है कुछ इस प्रकार के वन देखने को मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? क्योंकि वहाँ पर स्नोफॉल होता है। स्नोफॉल क्यों होता है? क्योंकि उससे पीछे है हाइट। फिर 3500 लगभग 3.5 किलोमीटर की हाइट पर आपको वापस ग्रासलैंड्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद आती है स्नो लाइन। स्नो लाइन क्या होती है? तो स्नो लाइन का अर्थ होता है जहाँ पर हमेशा बर्फ रहती है। स्नो लाइन का अर्थ होता है कि जो सी लेवल है उससे जैसे जैसे हम हाइट की तरफ जाते हैं या हम इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाते हैं तो ये कम होती है। कम होने का अर्थ होता है कि जैसे हम जीरो डिग्री से अगर हम कहते हैं 90 डिग्री पर जाते हैं, अब जीरो डिग्री पर जो स्नो लाइन है आपको काफी ऊँची देखने को मिलेगी, यानी आप कितनी ऊंचाई पर जाओगे तो वहाँ पर आपको बर्फ या स्नो मिलेगी। तो धीरे धीरे जैसे पोल्स की तरफ जाते हैं तो पोल्स में आपको काफी कम ऊंचाई पर ही आपको स्नो मिल जाएगी, तो वहां पर जो स्नो लाइन है वह आपको कम ऊंचाई पर मिलती है। तो उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में हिमरेखा की ऊंचाई जो होती है वह लगभग पांच से सात हजार, पांच से सात हजार का अर्थ होता है कि यहाँ से पांच से सात किलोमीटर ऊंची यहाँ पर स्नो लाइन देखने को मिलती है। लेकिन ग्रीनलैंड और अंटार्कटिका की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको आ, कुछ सौ मीटर पर, सौ मीटर पर ही या फिर आप जहां पर खड़े हैं वहीं पर आपको स्नो लाइन देखने को मिलती है। तो ये कुछ एरिया रहा, यानी कहने का अर्थ है कि यहाँ पर ग्रासलैंड्स भी मिल रहा है, स्नोफॉल भी मिल रहा है। तो ऐसी स्थिति में मुख्य जो इनका जो कार्य रहता है वो रहता है लाइफ स्टॉक, लाइफ स्टॉक का या हर्डिंग का। तो इसके लिए वो ट्रांस ह्यूमन लाइफ को जीते हुए अपनी आपको वहां पर बनाए रखते हैं। अब क्या करते हैं तो इनका जो व्यवसाय है वह है पशुपालन, हर्डिंग का वर्क करते हैं। लेकिन जो यूएसएसआर जो है, यानी जो पूर्व सोवियत संघ है, और रूस की जो क्रांति हुई, रूस की जो रिवोल्यूशन हुई, उसके बाद इनकी जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसमें काफी चेंजेस आए हैं। अभी ये सामूहिक कृषि फार्मों में एग्रीकल्चर वर्क करते हैं और गेहूं और जौ के कार्य करते हैं। फरगना जो वैली है वहां पर कपास की खेती की जाती है। यहाँ पर आसपास के क्षेत्र में कोयला, सल्फर, मरकरी, सुरमा जैसे एंटीमोनी कहा जाता है, संख्या, आर्सेनिक जैसे खनिज यहाँ पर निकाले जाते हैं। इसके अलावा रेशम और सूती वस्त्र का निर्माण भी करते हैं। सूती वस्त्र क्यों है? क्योंकि आपने आगे ऊपर पढ़ा है कि यहाँ पर कपास का उत्पादन होता है। इसके अलावा पशुपालन में ये गाय, भेड़ों के झुंड, याक जो पशु है पालते हैं। यहाँ पर दो कुबड़ वाले ऊंट मिलते हैं। दो कुबड़ वाले ऊंट का अर्थ हो गया, आ, आप देखेंगे ये कुबड़ होती है ऊपर की तरफ, ये यहाँ पर हल्का सा मैं बनाने की कोशिश करता हूँ। तो ऊंट जो है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर देखने को मिलता है, यानी यहाँ पर दो कुबड़, ये जो हिस्सा है इसको कहते हैं कुबड़। तो कुबड़ जो है यहाँ पर आपको दो प्रकार की देखने को मिलती है, यानी ऐसे ऊंट मिलते हैं जिसके यहाँ पर दो कुबड़ होती है। अमूमन हमारे यहाँ पर एक कुबड़ मिलती है, तो यहाँ पर दो कुबड़ वाले ऊंट भी मिलते हैं। मौसमी प्रवास यानी ट्रांस ह्यूमंस के साथ ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर नोमेडिक लाइफ को जीते हैं। खान पान किस प्रकार का है तो थोड़ा चित्रों के अंतर्गत इस प्रकार की मोटी मोटी सी रोटियां बनाते हैं। मुख्य भोजन जो है दूध, दही, मक्खन, क्योंकि ये क्या करता है पशुपालन पर निर्भर है, तो पशुपालन का कार्य करते हैं, तो वहां से जो भी उनको मिलता है उसको भोजन के रूप में लेते हैं। दूध को भेड़ के खाल से बनी मशक, मशक क्या होती है? मशक को आप इस प्रकार से देख सकते हैं, ये एक मशक का है। मशक एक चमड़े की थैली होती है जिसके अंतर्गत लिक्विड जो पानी है उसको रख दिया जाता है। मुख्य रूप से भेड़ के मांस का सेवन करते हैं, लेकिन तेंदुए, भेड़े, चीते का भी शिकार करते हैं, चित्ता भी मिलता है। इसके अलावा ऊन और पशु बेचकर निचली जो सठी बस्तियों के अंदर रहने वाले जो किसान हैं वहां से अनाज भी प्राप्त करते हैं। तो इस प्रकार के रोटियों का सेवन बहुत कम करते हैं, लेकिन मक्खन से पराठे का निर्माण करते हैं। ये मक्खन के बने हुए पराठे हैं, इस प्रकार के पराठों का निर्माण करते हैं। लंबे समय तक खराब भी नहीं होता है, अपने साथ लेकर चलते हैं और जहां कहीं पर भी इतना समय मिलता है खा लेते हैं। इसके अलावा ऊन बेचकर आलू प्राप्त करते हैं, आलू किसानों से प्राप्त करते हैं और उसका भी प्रयोग करते हैं। पहनावा की बात करें तो ऊन और खाल से बने हुए वस्त्र पहनते हैं। वर्ष के पूरे माह उसी ऊनी वस्त्रों को पहनते हैं। इसके अलावा चमड़े के बने हुए वस्त्र पहनते हैं। दोनों की वेशभूषा, चाहे स्त्री पुरुषों की बात करें तो लंबे कोट पहनते हैं, पुरुष चमड़े की टोपी, स्त्रियां कपड़े का जो स्कार्फ है, अब देखेंगे ये स्कार्फ है, इस प्रकार से ये टोपी पहनते हैं। सूती वस्त्र ऊन के बदले प्राप्त करते हैं। ऊन कहाँ से आती है? तो ये पशुपालन का कार्य करता है भेड़, और भेड़ की ऊन देकर ये सूती वस्त्र प्राप्त करते हैं। इसके अलावा पैरों के अंतर्गत खाल के बने हुए जूते भी पहनते हैं। ये वस्त्र है। आगे बढ़ते हैं, आवास की बात करते हैं। आवास जो होते हैं इनको कहा जाता है यूट। अब यूट क्या होता है? इस प्रकार से आप तंबू बनाते हैं तो इनका चलता फिरता आवास, चलता फिरता यानी इनको स्थान बदलना पड़ता है, जहां घास रहेगी वहां पर ये रहेंगे, जहां कहीं पर भी घास मिलेगी तो वहां पर ये रहेंगे। इस कारण इनका चलता फिरता जो टेंट है उसे ये यूट कहते हैं। सर्दी और मौसम जो गर्मी है दोनों में इसी का प्रयोग करते हैं। नोमेडिक लाइफ होने के कारण कभी भी इसे लगाया जा सकता है, कभी भी इसे हटाया जा सकता है, क्योंकि ये उतने दिनों तक ही किसी क्षेत्र में रहता है जहां पर घास मिलती है। घास जहां पर आ, मिलेगी वहां पर रहेंगे, घास जैसे ही खत्म होगी ये उस स्थान को छोड़ देंगे। और इस यूट का जो निर्माण होता है नदियों और जलाशयों के पास बनाता है ताकि जो पशु है उनको पीने के लिए पानी मिल जाए। सोशल लाइफ की बात करते हैं, नोमेडिक लाइफ है तो जो सोशल जो संगठन है वो काफी फ्लेक्सिबल देखने को मिलता है। स्थायी आवास नहीं होता है, इसलिए दैनिक आवश्यकताओं के लिए आत्मनिर्भर होता है, यानी जो कुछ चीजें हैं जैसे तैसे करके सर्वाइव, बहुत कम सामान अपने साथ रखकर चलते हैं। इसके अलावा घुड़सवार होता है जो घोड़ों पर सवार होकर पशुओं को चराते हैं, जैसे कि आप चित्र के अंदर देख पा रहे होंगे। पशुचारण और सुरक्षा ये पशुओं के पुरुषों के कार्य है। लेडीज का वर्क है दूध निकालना, खाना बनाना, खेमा, खेमा समेटना। खेमा का अर्थ होता है यूट। यूट जो है इसका मकान जिसे यूट कहते हैं, तो उसे खेमा और जो आवास जिस स्थान पर लगाया है उसको समेटने का जो कार्य है और उसे लगाने का काम, ये दोनों काम स्त्रियों का है। पशुओं को चराने का काम जो है या सुरक्षा का काम ये पुरुषों को रहता है। इस कारण बहुपत्निक व्यवस्था पाई जाती है, क्योंकि खेमा समेटने या फिर बहुत ज्यादा समय लगता है तो एक से अधिक पत्नियां रखते हैं। संयुक्त परिवार प्रणाली, परिवार के सभी सदस्य एक साथ रहते हैं। संकीर्ण विचारधारा और परंपरावादी, यानी जो इनोवेशंस है लाइफ में कुछ चेंज लाने की कोशिश नहीं करते हैं। आलसी, घमंडी, मनमोजी, ये चीजें दिखाते हैं। जो पशुचारक होते हैं ज्यादातर उनमें इसी प्रकार की चीजें या जो नेचर है वो पाया जाता है। इसके अलावा स्त्रियों की बात करें तो श्रृंगार का काफी शौक होता है, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं। तो चेहरे को रंगना, यानी यहाँ पर ये फाउंडेशन जो है उसको लगाना, बालों में घोड़े के बालों को गूथ गूंथना, इसके अलावा विभिन्न प्रकार के आभूषण। विवाह की उम्र लगभग पंद्रह वर्ष और दहेज की बात करें तो मुख्य जो संपत्ति है इनकी ऊंट और भेड़ है। इसके अलावा शिक्षा का जैसे जैसे प्रसार हो रहा है तो सामाजिक जागरूकता भी बढ़ रहे हैं, खान पान और रीति रिवाज में भी बदलाव हो रहा है और जैसे जैसे एग्रीकल्चर वर्क बढ़ रहा है वैसे वैसे ये स्थायी रूप से एक एक ही जगह पर रुक कर अपनी लाइफ को जी रहे हैं। तो ये कुछ विशेषताएं यहाँ पर देखने को मिलती है इन जन।